नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है अपने ही चैनल GK Madhika पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में गति एवं वेग यानी स्पीड एवं वेलोसिटी का चैप्टर देखेंगे। दोस्तों सबसे पहले इस चैप्टर का फार्मूला देखेंगे, उसके बाद दोस्तों numerical क्वेश्चन देखेंगे। दोस्तों इससे आपको यही फ़ायदा होगा कि इस चैप्टर का सारे फार्मूला रिवीजन हो जाएगा और दोस्तों आइडिया मिल जाएगा कि इस चैप्टर से एग्जाम में किस टाइप का क्वेश्चन पूछा जाता है। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि आने वाले ग्रुप डी एग्जाम के लिए ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो सबसे पहले देखेंगे गति, यानी गति दोस्तों दो तरह से काम करता है, एक हॉरिजॉन्टल एक लंबवत यानी वर्टिकल, क्षैतिज एवं लंबवत। ठीक है, गति दोस्तों गति जो हॉरिजॉन्टल में काम करेगा तो इस फार्मूला को लगाएंगे, लंबवत काम करेगा तो इस फार्मूला को लगाएंगे। ठीक है, अब गति का दोस्तों तीन समीकरण होता है। गति का तीन समीकरण, पहला समीकरण होता है v बराबर u plus A T, दूसरा होता है s बराबर U T plus half A T square, तीसरा होता है we square बराबर U square plus two A S. ठीक है, अब दोस्तों क्वेश्चन पूछता है कि गति का पहला समीकरण, दूसरा समीकरण, तीसरा समीकरण यानी किसके किसके बीच संबंध बताता है। तो पहला समीकरण दोस्तों वेलोसिटी टाइम, वेलोसिटी और टाइम यानी वेग और समय के बीच संबंध बताता है। दूसरा समीकरण विस्थापन और समय के बीच संबंध दर्शाता है, यानी डिस्प्लेसमेंट एवं टाइम के बीच संबंध दर्शाता है। तीसरा समीकरण वेग और विस्थापन के बीच संबंध दर्शाता है। ठीक है दोस्तों, अब दोस्तों यदि वर्टिकल काम करता है यानी लंबवत काम करेगा तब दोस्तों दो तरह का फॉर्मूला हो जाएगा, एक नेगेटिव में लगाएंगे एक पॉजिटिव में। तो कब पॉजिटिव और कब नेगेटिव लगेगा उसको ध्यान देना है। तो दोस्तों यदि कोई वस्तु नीचे से ऊपर फेंका जाएगा और नीचे से ऊपर जाएगा तब दोस्तों जी का वैल्यू नेगेटिव हो जाता है, यानी गुरुत्वीय त्वरण नेगेटिव हो जाता है, तो नेगेटिव वाला फार्मूला लगाएंगे। और यदि कोई वस्तु ऊपर से नीचे फेंका जाएगा यानी ऊपर से नीचे आएगा तब प्लस जी हो जाएगा, यानी प्लस वाला फार्मूला लगाएंगे। ठीक है, एस बराबर होता है दोस्तों विस्थापन, एस क्या क्या है विस्थापन है यानी डिस्प्लेसमेंट, you क्या प्रारंभिक वेग इनिशियल वेलोसिटी, भी है अंतिम वेग, ए है त्वरण यानी एक्सेलरेशन, टी समय है, और ए जी दोस्तों जी गुरुत्वीय त्वरण यानी ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन है। तो दोस्तों सभी पॉइंट को ध्यान रखिएगा। अब दोस्तों इस पर जितना भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है देखते हैं। ठीक है, सबसे पहला क्वेश्चन है, यदि एक बस विरामावस्था से दो मीटर पर सेकेंड स्क्वायर के त्वरण से गतिमान होती है तो चार सेकेंड बाद उसका वेग क्या होगा। चार सेकेंड बाद वेग क्या होगा, यानी अंतिम वेग निकालना है और प्रारंभिक वेग क्या है विरामावस्था से चल रहा है, यानी you equal to zero हो जाएगा। एक्सेलरेशन यानी त्वरण दिया गया है दो मीटर पर सेकेंड स्क्वायर दिया गया है।
टाइम दिया गया है चार सेकेंड। निकालना है अंतिम वेग भी का वैल्यू निकालना है, ठीक है दोस्तों। भी यू ए टी कौन सा समीकरण लगाएंगे और काम कर रहा है दोस्तों, बस चल रहा है, बस ज़मीन पर चलेगा यानी हॉरिजॉन्टल, तो हॉरिजॉन्टल वाला फार्मूला भी बराबर क्या होता है, गति का पहला समीकरण भी बराबर U plus A T. U का वैल्यू क्या है जीरो, ए का वैल्यू क्या है दो और टी का वैल्यू चार, तो चार दूनी आठ मीटर पर सेकेंड आ गया, यानी चार सेकेंड बाद वेग क्या हो जाएगा आठ मीटर पर सेकेंड। तो ऑप्शन सी में दिया, ऑप्शन सी सही हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है, एक कार पाँच सेकेंड में एक मीटर पर सेकेंड स्क्वायर के एक समान त्वरण से चलकर पाँच मीटर पर सेकेंड से दस मीटर पर सेकेंड की गति से चल रही है। इस समय कार द्वारा तय की गई दूरी ज्ञात करें। कार द्वारा तय की गई दूरी निकालना है, ठीक है। दिया गया है समय, एक्सेलरेशन दिया गया है और दोस्तों यहाँ चाल दिया गया है पाँच मीटर पर सेकेंड से दस मीटर पर सेकेंड की गति से चल रहा है, यानी वेग में परिवर्तन हो रहा है। तो वेग में परिवर्तन यानी प्रारंभिक वेग यू बराबर क्या हो जाएगा, वेग में कितना परिवर्तन हो रहा है तो दस माइनस पाँच करेंगे यानी पाँच का हो रहा है, यानी प्रारंभिक वेग पाँच मीटर पर सेकेंड हो जाएगा। अब टाइम दिया गया कितना, पाँच सेकेंड दिया गया है। ए का वैल्यू दिया गया है एक मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। निकालना है दूरी, तय की गई दूरी। कौन सा फार्मूला लगाएंगे दोस्तों, तो गति का दूसरा समीकरण एस बराबर होता है यू टी, एस बराबर होता है U T plus half A T square. Value रखेंगे तो यू का वैल्यू पाँच है, टी का वैल्यू पाँच है, हाफ ए का वैल्यू कितना है एक है, टी का वैल्यू पाँच है, पाँच का स्क्वायर पच्चीस हो जाएगा। इसी को सोल्व करेंगे तो पाँच पच्चीस पच्चीस और प्लस पच्चीस बटा दो, इसको पॉइंट में करेंगे तो साढ़े बारह हो जाएगा और इसको जोड़ेंगे तो सैंतीस पॉइंट पाँच मीटर हो जाएगा। सैंतीस पॉइंट पाँच मीटर ऑप्शन डी में दिया, ऑप्शन डी सही हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों क्वेश्चन है, यदि एक कार अपनी प्रारंभिक स्थिति से 20 सेकेंड में 144 किलोमीटर पर आवर की गति से गति तक समान रूप से त्वरित होती है तो यह कितनी दूरी तय करेगी, कितनी दूरी तय करेगी, दूरी निकालना है। तो दोस्तों प्रारंभिक स्थिति क्या है, प्रारंभिक स्थिति से चल रहा है यानी you equal to क्या हो जाएगा जीरो। टाइम क्या दिया गया बीस सेकेंड, ठीक है। और अंतिम में क्या है, भी बराबर कितना दिया गया, एक सौ चौवालीस किलोमीटर पर आवर दिया गया है। अब दोस्तों यहाँ पर मीटर में आंसर दिया गया तो इसको मीटर पर सेकंड में चेंज कर देंगे, तो एक सौ चौवालीस गुने पाँच बटा अठारह करेंगे, अठारह आठ चौवालीस से कितना आ जाएगा, आठ पच्चीस चालीस मीटर पर सेकंड, ठीक है। तो भी मालूम हो गया, यू मालूम हो गया, टी मालूम है, तो गति का कौन सा समीकरण लगाएंगे। अब दोस्तों निकालना है दूरी, तो दूरी का फॉर्मूला लगाएंगे कहाँ, एस बराबर U T plus half A T square होता है। तो यू तो मालूम हो गया, टी मालूम हो गया, यू भी मालूम है, टी भी मालूम है, लेकिन ए नहीं मालूम है। तो ए दोस्तों यहाँ से निकल जाएगा गति का प्रथम समीकरण से, भी बराबर होता है U U plus A T. अब वैल्यू रखेंगे, यू का वैल्यू कितना है, जीरो है, तो जीरो हो जाएगा, और ए का वैल्यू कितना है, ए का निकालना है, और भी का वैल्यू कितना है, चालीस आया, चालीस चालीस आया, और चालीस यू का वैल्यू जीरो है, ए का वैल्यू तो निकालना है, टी का वैल्यू दिया गया है बीस, बीस दूनी चालीस, यानी ए बराबर कितना आ गया, दो, ए बराबर दो मीटर पर सेकेंड स्क्वायर आ गया। अब एक्सीलेशन निकाल गया तो गति का दूसरा समीकरण होता है एस बराबर U T plus half A T square, U T plus half A T square. अब यू का वैल्यू जीरो है तो जीरो हो जाएगा, तो हाफ ए टी स्क्वायर बच गया, तो ए का वैल्यू कितना आया, दो आया, और टी का वैल्यू कितना दिया है, बीस है, दो से दो कट गया, कितना बच गया, बीस, बीस मीटर, सॉरी बीस का स्क्वायर हो जाएगा यहाँ पर दोस्तों, कहा कि टी स्क्वायर है ना, तो बीस स्क्वायर यानी बीस बीस से चार सौ हो जाएगा, चार सौ मीटर। तो चार सौ मीटर दोस्तों ऑप्शन ए में दिया है, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। दोस्तों आप लोग समझ रहे होंगे कि दोस्तों दूरी समय मालूम है, चाल दिया गया, दूरी बराबर चाल गुणे समय होता है, तो उस तरह से आएगा दोस्तों आठ सौ, तो गलत हो जाएगा। आप इसी तरह से बनाइएगा, ठीक है। आगे देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन है, एक बंदूक से एक गोली एक सौ छियानवे मीटर पर सेकंड के वेग से ऊपर की ओर दागी जाती है, ऊपर की ओर दागी जाती है, बीस सेकंड में गोली द्वारा तय की गई दूरी क्या होगी। बीस सेकंड में, बीस सेकंड में गोली द्वारा तय की गई दूरी क्या होगी, बीस सेकंड में तय की गई दूरी निकालना है, ठीक है। दिया गया दोस्तों क्या, एक बंदूक से एक गोली एक सौ छियानवे मीटर पर सेकंड के वेग से ऊपर की ओर दागी गई, यानी यू का वैल्यू दिया, प्रारंभिक वेग इस पर दिया गया है, यू का वैल्यू कितना है, एक सौ छियानवे मीटर पर सेकंड दिया गया है। और दोस्तों बीस सेकंड बाद निकालना है, टाइम भी दे दिया गया बीस सेकंड।
अब यहाँ पर काम कहाँ क्या हो रहा है दोस्तों, वर्टिकल हो रहा है, ऊपर की ओर गोली दागा जा रहा है, तो ऊपर की ओर जाएगा तो क्या बोले, बोले थे, नेगेटिव वाला लगाएंगे, ठीक है। तो नेगेटिव वाला फार्मूला लगाएंगे। जब यू मालूम है, टी मालूम है, दूरी निकालना है और जी का वैल्यू भी मालूम है, ठीक है। तो कौन सा फार्मूला लगाएंगे, तो एच बराबर क्या होता है, U T minus half G T square. गति का दूसरा समीकरण हो गया। एच तो निकालना है, यू का वैल्यू कितना दिया गया, एक सौ छियानवे, तो एक सौ छियानवे, टी का वैल्यू कितना है बीस, टी का वैल्यू बीस, ठीक है, माइनस हाफ जी का वैल्यू नाइन पॉइंट एट दिया गया है और टी का वैल्यू बीस, तो बीस का स्क्वायर करेंगे तो क्या हो जाएगा चार सौ, बीस का करेंगे तो चार सौ, ठीक है, चार सौ हो जाएगा, बीस का स्क्वायर बीस बीस है चार सौ। अब इसी को सोल्व करेंगे दोस्तों तो ये कितना आ जाएगा, इसको गुना करेंगे उनचालीस सौ बीस आ जाएगा, माइनस इसको काट देंगे तो दो बार में कट गया दो सौ बार में। अब इसको गुना करेंगे तो आएगा उन्नीस सौ साठ, उन्नीस सौ साठ आएगा, काम नहीं कर रहा दोस्तों, उन्नीस सौ साठ। अब इसको घटाएंगे तो दोस्तों उन्नीस सौ साठ ही आएगा, उन्नीस सौ साठ मीटर। तो उन्नीस सौ साठ मीटर ऑप्शन बी में दिया, ऑप्शन बी सही हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। आगे देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन है, एक लड़का एक गेंद दस मीटर पर सेकंड के वेग से ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर फेंकता है। यदि जी इजकल टू दस मीटर पर सेकंड स्क्वायर है तो गेंद द्वारा प्राप्त ऊंचाई क्या होगी। ऊंचाई निकालना है। दिया गया दस मीटर पर सेकंड वेलोसिटी दिया गया है, यानी प्रारंभिक वेग दिया गया है, प्रारंभिक वेग दिया गया है दस मीटर पर सेकंड दिया गया है, ऊपर की ओर फेंका जा रहा है, यानी नेगेटिव वाला फार्मूला लगाएंगे तो अंतिम वेग क्या है, जीरो है, अंतिम वेग जीरो है, जी का वैल्यू मालूम है, तो कौन सा फार्मूला लगाएंगे, तो गति का तीसरा समीकरण लगाएंगे, यानी भी स्क्वायर बराबर U square minus two G H. H निकालना है, भी इक्वल टू जीरो है, यू का वैल्यू मालूम है और जी का वैल्यू मालूम है, यहाँ से हो जाएगा जीरो हो गया, यू का वैल्यू कितना है, यू का वैल्यू दस, दस का स्क्वायर सौ माइनस जी का वैल्यू कितना है दस, एच निकालना है। अब माइनस दस एच इधर आ जाएगा तो क्या होगा, प्लस एच हो जाएगा, बराबर सौ हो जाएगा, जीरो से जीरो कट गया, एच बराबर दस मीटर, दस मीटर ऑप्शन बी में दिया, ऑप्शन बी सही हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
दोस्तों अगला क्वेश्चन है, एक पेड़ के ऊपर से एक लड़का एक पत्थर गिराता है जो आठ सेकेंड में भूमि तल पर पहुंचता है, तो उस पहाड़ की ऊंचाई क्या होगी? पहाड़ की ऊंचाई निकालना है। क्या दोस्तों बोल रहा है, पेड़ के ऊपर से एक लड़का पत्थर गिराता है तो भूमि पर आठ सेकेंड में पहुंचता है, यानी ऊपर से नीचे इस बार काम कर रहा है, ऊपर से नीचे फेंका जा रहा है, तो प्लस वाला फॉर्मूला लगाएंगे, प्लस जी, ठीक है। मालूम है दोस्तों टी का वैल्यू हमको मालूम है आठ सेकेंड, टी का वैल्यू मालूम है आठ सेकेंड, ठीक है, आठ सेकेंड मालूम है। तो यदि टी मालूम है, जी मालूम है और दोस्तों एच निकालना है तो कौन सा फार्मूला लगाएंगे, कौन सा फार्मूला लगाएंगे? और यू का वैल्यू क्या हो जाएगा दोस्तों, ऊपर से तो स्थिर से फेंका जा रहा है तो यू का वैल्यू तो जीरो हो जाएगा। तो यू भी मालूम है, जी भी मालूम है, टी भी मालूम है, तो गति का दूसरा समीकरण लगाएंगे, एच बराबर U T plus half G T square. H निकालना है, यू का वैल्यू जीरो तो जीरो हो गया, तो हाफ जी टी स्क्वायर बच गया, हाफ जी का वैल्यू कितना है दस है और टी का वैल्यू कितना है, टी है आठ, आठ सेकेंड तो आठ का स्क्वायर चौंसठ, काट देंगे तो बत्तीस बार में कट जाएगा, बत्तीस दूनी चौंसठ, तो बत्तीस गुने दस करेंगे तो तीन सौ बीस मीटर हो जाएगा, तीन सौ बीस मीटर ऑप्शन ए में दिया, ऑप्शन ए सही हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, एक ऊंची इमारत की शीर्ष से एक गेंद 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर के समान त्वरण से गिराया जाता है, तीन सेकंड पश्चात उसका वेग क्या होगा? तीन सेकंड बाद उसका वेग क्या होगा? अब दोस्तों एक्सीलरेशन दिया गया है, यानी ए का वैल्यू दिया गया है, ए का वैल्यू क्या दिया गया है 9.8 मीटर पर सेकंड, 9.8 मीटर सॉरी। काम क्या कर रहा है दोस्तों, तो गेंद इमारत से नीचे फेंका जा रहा है, यानी जी का वैल्यू दिया गया, तो जी का वैल्यू तो यहाँ पर दिया गया, यहाँ पर भी तो यही हो गया जी का वैल्यू, ठीक है। और टी का वैल्यू दिया गया तीन सेकेंड, टी का दिया गया है तीन सेकेंड, तीन सेकेंड, ठीक है। जी का वैल्यू मालूम है, टी का वैल्यू मालूम है, और दोस्तों यू का वैल्यू क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। कौन सा फॉर्मूला लगाएंगे, जब जी मालूम है, टी मालूम है, यू मालूम है, निकालना है अंतिम वेग यानी भी निकालना है, तो फार्मूला लगाएंगे भी बराबर U plus G T, U plus G T गति का पहला समीकरण, ठीक है। अब दोस्तों भी निकालना है, यू का वैल्यू जीरो हो गया तो जीरो, और जी का वैल्यू क्या है, जी का वैल्यू नाइन पॉइंट एट है, ठीक है, और टी का वैल्यू कितना है, तीन है। गुना कर देंगे तो गुना करेंगे आठ तिया चौबीस और नौ तिया सत्ताईस, अट्ठाईस उनतीस, यानी उनतीस पॉइंट चार, उनतीस पॉइंट चार मीटर पर सेकेंड, उनतीस पॉइंट चार मीटर पर सेकेंड ऑप्शन बी में दिया, ऑप्शन बी सही हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
दोस्तों क्वेश्चन है, एक वस्तु को, एक वस्तु को 50 मीटर पर सेकेंड के वेग से ऊर्ध्वाधर यानी वर्टिकल ऊपर की ओर फेंका जाता है तो नीचे आने पर प्रारंभिक बिंदु पर उसका वेग क्या होगा। दोस्तों इस क्वेश्चन में बोल रहा है कि वस्तु ऊपर फेंका जा रहा है और फिर दोस्तों नीचे आने पर उसका वेग निकालना है, यानी इसमें दोनों काम हो रहा है, ऊपर भी और नीचे भी। पहले ऊपर वाला काम करेंगे, उसके बाद नीचे वाला से फिर वेग निकाल लेंगे, ठीक है। तो क्या दोस्तों यू का वैल्यू क्या दिया गया, प्रारंभिक वेग यानी यू का वैल्यू क्या दिया गया, 50 मीटर पर सेकेंड। जब ऊपर फेंका जा रहा है तब यू का वैल्यू 50 मीटर पर सेकेंड दिया गया है, ठीक है। अब निकालना है दोस्तों, यहाँ से क्या निकल जाएगा, यू मालूम है, जी मालूम है, जी मालूम है और यू मालूम है, जी मालूम है। और गति का पहला समीकरण में क्या होता है कि v बराबर u minus G T, क्योंकि ऊपर फेंका जा रहा है तो यहाँ माइनस का फॉर्मूला लगाएंगे। पहले तो ऊपर वाला काम करेंगे, उसके बाद नीचे वाला काम करेंगे। तो ऊपर वाला से यहाँ से निकल जाएगा टी का वैल्यू, टी का वैल्यू निकल जाएगा। तो v बराबर क्या हो गया, u, u minus G T. V का वैल्यू क्या है, तो दोस्तों v का वैल्यू तो जीरो हो जाएगा, v का वैल्यू जीरो होगा। प्रारंभिक वेग इतना है तो अंतिम वेग क्या है, जीरो है, तो जीरो और बराबर पचास माइनस दस गुने टी, माइनस दस टी से इधर जाएगा प्लस में हो जाएगा बराबर पचास, दस पच्चीस पचास, टी बराबर कितना आ जाएगा, पाँच आ गया, पाँच सेकेंड आ गया, यानी यहाँ से समय निकल गया। अब दोस्तों बोल रहा है नीचे आने पर प्रारंभिक बिंदु पर उसका वेग क्या होगा। अब नीचे आने पर, नीचे आने पर प्लस वाला फॉर्मूला लगाएंगे, ऊपर जाने पर माइनस वाला लगाएं, तो नीचे आने पर प्लस वाला लगाएंगे, तो भी बराबर क्या होता है, यू प्लस जी टी. लेकिन दोस्तों इस बार यू का वैल्यू क्या आ जाएगा, जीरो हो जाएगा, यू का वैल्यू जीरो हो जाएगा, क्योंकि अंतिम वेग निकालना है तो इस बार यू का वैल्यू जीरो हो जाएगा। तो यू का वैल्यू जीरो लेंगे प्लस दस और टी का वैल्यू कितना आ गया पाँच, तो दस पचे पचास, पचास मीटर पर सेकेंड हो जाएगा। यानी नीचे आने पर प्रारंभिक बिंदु पर उसका वेग क्या हो जाएगा, पचास मीटर पर सेकेंड वेग, ठीक है। तो ऑप्शन सी में दिया, ऑप्शन सी से हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। क्वेश्चन है, एक टावर से शून्य की गति से फेंका गया पत्थर जमीन पर चार सेकेंड में गिरेगा, तब टावर की ऊंचाई क्या होगी। टावर की ऊंचाई निकालना है, शून्य की गति से फेंका जा रहा है तो यहाँ पर u equal to zero हो जाएगा, ठीक है। प्रारंभिक वेग जीरो, ठीक है, प्रारंभिक वेग जीरो, समय कितना है चार सेकेंड, यानी चार सेकेंड में गिर रहा है तो समय दे दिया गया चार सेकेंड। निकालना है ऊंचाई, निकालना है ऊंचाई। तो दोस्तों यू मालूम है, टी मालूम है, जी मालूम है और ऊंचाई निकालना है। तो दोस्तों विस्थापन और समय किसके कौन सा समीकरण, गति का कौन सा समीकरण संबंध बताता था, तो दूसरा एच बराबर U T plus half G T square, G T square, ठीक है, प्लस वाला होगा क्योंकि पत्थर फेंका जा रहा है जमीन पर, यानी टावर से, यानी ऊपर से नीचे फेंका जा रहा है तो प्लस वाला लेंगे। एच तो निकालना है, यू का वैल्यू जीरो हो गया तो बच गया half G T square, G का वैल्यू दस दिया गया, टी का वैल्यू चार का स्क्वायर सोलह हो जाएगा, दो अठी सोलह कट गया, दस गुने आठ करेंगे तो अस्सी, अस्सी मीटर हो जाएगा ऊंचाई, ठीक है, टावर की ऊंचाई अस्सी मीटर, ऑप्शन ए में दिया, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों अगला क्वेश्चन है और दोस्तों आखिरी क्वेश्चन है, किसी वस्तु का नियत त्वरण 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर है तथा प्रारंभिक वेग 10 मीटर पर सेकंड है, कितने समय बाद उसका वेग तीन गुना हो जाएगा? कितने समय बाद, तो समय तो निकालना है, अंतिम वेग हो जाएगा तीन गुना, प्रारंभिक वेग कितना है 100 मीटर पर सेकंड है और कितने समय बाद ये 100 तीन गुना हो जाएगा यानी 300 हो जाएगा, यानी यू का वैल्यू प्रारंभिक वेग कितना है 100 मीटर पर सेकंड है और कितने समय बाद तीन गुना हो जाएगा यानी अंतिम वेग तीन गुना यानी 300 हो जाएगा। ठीक है, त्वरण दिया गया, एक्सेलरेशन ए का वैल्यू दिया गया 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, तो भी मालूम है, यू मालूम है, ए मालूम है, ठीक है। अब यहाँ पर काम हो रहा है दोस्तों कौन सा, किसी वस्तु नियत त्वरण से, त्वरण से प्रारंभिक वेग में इतना मीटर पर सेकंड कितने समय बाद उसका वेग तीन गुना हो जाता है, यानी भी यू ए मालूम है, टी निकालना है, तो गति का पहला समीकरण लगाएंगे भी बराबर यू प्लस ए टी, और भी का वैल्यू 300 और ए का वैल्यू सॉरी यू का वैल्यू 100 प्लस ए का वैल्यू 10 और टी निकालना है दस टी, सौ इधर जाएगा तीन सौ में घट जाएगा तो दो सौ बच गया बराबर दस टी, जीरो से जीरो कट गया, टी बराबर बच गया बीस सेकेंड, यानी टी बराबर बीस सेकेंड आ गया, यानी बीस सेकेंड बाद अंतिम वेग जो है तीन गुना हो जाएगा यानी तीन सौ हो जाएगा। ठीक है, तो ऑप्शन बी में दिया, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। तो दोस्तों आज की वीडियो यहीं तक रहने देते हैं। अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिएगा, क्योंकि आगे भी इसी तरह का चैप्टर बाय चैप्टर आपको रिवीजन कराते रहेंगे। ठीक है, जय हिंद।